फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel NR study में। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे master of arts in public administration के ignou solve handwritten assignments का। ये असाइनमेंट उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने July 2023 और January 2024 सेशन में MPA सेकेंड ईयर में अपना एडमिशन लिया है और उनका मीडियम इंग्लिश है। सब्जेक्ट कोड है MPA 15, subject name है पब्लिक पॉलिसी एंड एनालिसिस। इससे पहले हम अपने चैनल पर इसका हिंदी मीडियम में सॉल्यूशन हैंड रिटन फॉर्म में अपलोड कर चुके हैं। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे चैनल पर बनाई गई प्लेलिस्ट को जाकर चेक कर सकते हैं, वहां पर उसका हिंदी सॉल्यूशन मिल जाएगा। आपको क्वेश्चन पेपर में टेन क्वेश्चंस दिए गए हैं, सभी क्वेश्चन का वेटेज ट्वेंटी मार्क्स है और वर्ड लिमिट है फाइव हंड्रेड वर्ड्स। लेकिन आपको इन टेन क्वेश्चन में से सिर्फ फाइव क्वेश्चंस के ही आंसर देने हैं, जो कि हमने इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए प्रोवाइड कराए हैं। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना चाहता है तो वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार ज़रूर चेक कर लें। क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते समय आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि आपके एडमिशन का सेशन कौन सा है, जनवरी या July, और साल का भी ध्यान रखें कि आपने कौन से साल में एडमिशन लिया है। ये असाइनमेंट्स हमारे चैनल द्वारा हमारे एक स्टूडेंट्स ने ही ऑर्डर किया है। वो पहले भी हमारे चैनल द्वारा इसका फर्स्ट ईयर का असाइनमेंट्स ले चुके हैं और सेकंड टाइम उन्होंने इस असाइनमेंट्स का ऑर्डर दिया है। ये असाइनमेंट्स हमारा गुजरात से आया है। अगर आप भी इसी तरह का असाइनमेंट्स हमारे चैनल द्वारा हैंड रिटन हार्ड कॉपी लेना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके सभी जानकारी ले सकते हैं कि असाइनमेंट्स परचेज करने का या ऑर्डर करने का प्रोसेस क्या है। इस असाइनमेंट्स को बनाते समय हमने भी असाइनमेंट क्वेश्चन पेपर की सभी गाइडलाइंस का ध्यान रखा है। जब आप अपना असाइनमेंट्स बना लेते हैं तो आपको अपने असाइनमेंट्स के साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना होता है। वो डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं वो हम आपको बताएंगे। पहला है फ्रंट पेज, जिसमें आपकी बेसिक डिटेल्स लिखी होती है, आपका name, course code, program title, email, phone number, signature. Second आपका ignou आई कार्ड जो आपको ignou यूनिवर्सिटी ने प्रोवाइड कराया है। थर्ड नंबर पर आपको असाइनमेंट्स का क्वेश्चन पेपर को अटैच करना होता है।
आप क्वेश्चन पेपर अटैच करते समय ये ज़रूर ध्यान रख ले कि आपने जो असाइनमेंट्स का सॉल्यूशन लगाया है क्वेश्चन पेपर उसी के अकॉर्डिंग है या नहीं। फोर्थ नंबर पर आपको आपका हैंड रिटन असाइनमेंट्स लगाना है जो आपने खुद से बनाया है। आपको इन चारों डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके फ़ाइल में सबमिट करना है या आप इसको टैग के द्वारा भी बांध कर सबमिट कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये नॉलेज पहले से पता होगी या नहीं पता तो अब आपको पता चल गई होगी। तो आप इन चार डॉक्यूमेंट्स को ज़रूर अटैच कर लें अपने असाइनमेंट सबमिट करते समय। आप हमें कमेंट करके भी बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो में आप किस असाइनमेंट्स का सॉल्यूशन चाहते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम उसे ज़रूर लाएंगे। अब आप सभी इस वीडियो पर बने रहें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।